स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे अगला कार्यपत्रक उपचारात्मक शिक्षण कार्यपुस्तिका गणित का कक्षा नौ का स्टूडेंट्स कार्यपत्रक नंबर बीस। इससे पहले के सभी कार्यपत्रक हमने ऑलरेडी अपलोड कर लिए, अगर आप नहीं देखें हमारे चैनल पर जरूर देखें स्टूडेंट्स। इंग्लिश और विज्ञान के भी काफ़ी सारे कार्यपत्रक अपलोड हो चुके हैं, वह भी आप देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करना और फॉलो करना ना भूलें, ताकि हम आपके वार्षिक परीक्षा के प्रश्न पत्र डालें तो आप सबसे पहले उनको देख पाएँ और सॉल्व कर पाएँ। ठीक है, तो स्टूडेंट्स देखते हैं कार्यपत्रक नंबर बीस, जिसमें हम निम्नलिखित सारणी में स्तंभ को पूरा करना है। देखिए तो स्टूडेंट्स देखिए, इसमें पहला दे रखा है x माइनस सात बराबर एक है, जिसमें x का मान हमें सात रखना है, तो बताना है कि समीकरण संतुष्ट होता है या नहीं होता है। तो x की सात रखेंगे, सात माइनस सात क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, जो कि एक के बराबर नहीं है। यहाँ पे एक है, एक के बराबर नहीं है तो नहीं उत्तर हो जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पे x माइनस सात बराबर एक है, x का मान जीरो रखना है, जीरो रखा तो सात क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, जीरो रखेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे माइनस सात आया, जो कि क्या है एक के बराबर नहीं है। यहाँ पे एक लिखना है स्टूडेंट्स आपको, यहाँ पे गलती हो गई है, यहाँ बराबर के बाद में एक लिखना है। तो जीरो माइनस सात बराबर एक, तो आ नीचे क्या लिखेंगे माइनस सात माइनस सात नॉट इक्वल टू जीरो, इस प्रकार से लिखना है और नहीं लिखना है इसका उत्तर। ये भी नहीं हुआ, बराबर होता तो बराबर लिखते। अगला देखिए स्टूडेंट्स, तीसरा प्रश्न, x माइनस सात बराबर एक है, जिसमें x का मान आठ है। हमने आठ रखा x का मान, तो आठ में से सात जाएंगे तो एक बचेगा, तो एक बराबर एक हो गया, बिल्कुल हाँ हो जाएगा। अगला देखिए x बराबर जीरो रखना है, तो जीरो प्लस चार बराबर क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, चार आ जाएगा, तो जो कि जीरो के बराबर नहीं है तो नहीं लिखेंगे। X बराबर माइनस चार, माइनस चार रखेंगे यहाँ पे, तो माइनस चार प्लस चार बराबर जीरो, बिल्कुल सही है, तो हाँ हो जाएगा। यहाँ पे देखिए जीरो रखेंगे x की जगह, चार गुना जीरो जीरो होता है, जो कि बीस के बराबर नहीं है, नहीं लिखेंगे। अगला देखिए x बराबर माइनस पाँच है, चार का गुना किया माइनस पाँच से माइनस बीस आएगा, जो कि बीस के बराबर नहीं है, यहाँ पे नॉट इक्वल टू होगा। इस प्रकार से लगाना है स्टूडेंट्स, आपको नहीं लिखना है। अगला देखिए चार एक्स, एक्स का मान क्या है पाँच, तो पाँच चौक बीस हो गया, तो मतलब कि बीस बराबर बीस, मतलब कि हाँ हो गया। अगला देखिए स्टूडेंट्स, एक्स बटा तीन बराबर दो, जिसमें एक्स का मान माइनस छः है, माइनस छः भाग तीन करेंगे तो माइनस दो आएगा स्टूडेंट्स, जो कि दो के बराबर नहीं है, नहीं लिखेंगे। अगला एक्स बट्टा तीन बराबर दो है, एक्स का मान ज़ीरो है, ज़ीरो रखेंगे स्टूडेंट्स, तो ज़ीरो भाग तीन करते हैं ज़ीरो आता है, जो कि दो के बराबर नहीं है, नहीं लिखेंगे। अगला देखिए एक्स बट्टा तीन बराबर दो है, एक्स की वैल्यू छः है, छः बट्टा तीन दो होता है, दो बराबर दो है, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न नंबर दो, जिसमें जांच करना है और कोष्टक में दिए गए संगत को हल करना होगा ही नहीं बताना है स्टूडेंट्स। देखिए एम बराबर एक रखेंगे तो एक प्लस पाँच होता है छः, छः जो कि उन्नीस के बराबर नहीं है तो नहीं लिखेंगे। अगला देखिए दूसरा, सात एन प्लस पाँच, एन बराबर तीन है, सात या इक्कीस, इक्कीस प्लस पाँच छब्बीस हो जाएंगे, जो कि उन्नीस के बराबर नहीं है, नहीं लिखेंगे। यहाँ पे देखिए एन की वैल्यू क्या है, दो है, तो दो एन सात एन हो जाएगा, मतलब कि दो गुना सात चौदह, चौदह प्लस पाँच उन्नीस होते हैं स्टूडेंट्स, तो ये उन्नीस बराबर उन्नीस मतलब कि हाँ। अगला देखिए चार एक्स माइनस तीन बराबर तेरह है, एक्स बराबर माइनस तीन है, तो स्टूडेंट्स माइनस तीन गुना चार क्या करेंगे, माइनस बारह, माइनस बारह माइनस तेरह, मतलब माइनस तीन हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, माइनस पंद्रह हो जाएगा, जो कि तेरह के बराबर नहीं है, नहीं लिखेंगे। इधर देखिए एक्स बराबर चार है, चार चौक सोलह हो जाएगा, सोलह में से तीन गए तो तेरह बचेगा, तेरह बराबर तेरह हो जाएगा, मतलब कि हाँ लिखेंगे। इधर देखिए स्टूडेंट चार एक्स माइनस तीन बराबर तेरह है, एक्स की वैल्यू जीरो है, जीरो गुना चार करेंगे जीरो आएगा, माइनस तीन बराबर तेरह, जो कि क्या है, बराबर नहीं है, तो नहीं लिखेंगे स्टूडेंट्स। ये था हमारा पूरा सॉल्यूशन। फिर भी कोई दिक्कत आती है कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। जुड़ रहिए चैनल से, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।